एक आसान सा सवाल है और इस क्वेश्चन को करना थ्योरेटिकली है। फ्यूजन क्या होता है? फ्यूज होना, दो न्यूक्लियाई को का जुड़ जाना, मतलब जो न्यूक्लियाई होते हैं वो एक पॉजिटिव होता है, अगर ये दोनों न्यूक्लियाई में रिपल्सन हो रहा है तो ये यार ये जुड़ेंगे कैसे, ठीक है। और ये रिपल्सन कोई नॉर्मल रिपल्सन थोड़ी है, ठीक है ना। ये ये रिपल्सन हो रहा है, ये कुलामिक रिपल्सन है और इनमें एक आ, जो है कुलामिक रिपल्सन है। अब इनको एक साथ जोड़ना है तो इनको एक पास आने के लिए इनकी kinetic energy बहुत ज़्यादा होती है, kinetic energy लार्ज होती है। kinetic energy लार्ज तभी होता है जब टेम्परेचर लार्ज होता है। टेम्परेचर कितना, टेन की पावर सेवन, एक करोड़, एक करोड़ जो है टेन की पावर सेवन केल्विन के आसपास इतना टेम्परेचर होता है तब जाके ये जुड़ते हैं। तो kinetic energy हाई होता है टू ओवरकम कुलामिक रिपल्सन। तो ओवरकम कुलामिक रिपल्सन को टेम्परेचर की kinetic energy डोमिनेट कर देती है, जिससे ये फ्यूज हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। तो सी ऑप्शन सही है।